हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है windows eleven में vpn proxy कैसे ऑफ करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको मैं सबसे पहले दिखा देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग के अंदर जाना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा नेटवर्क एंड इंटरनेट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा proxy, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आप यहाँ पे देखेंगे तो proxy सेटिंग आपको दिख जाएगा। यदि ऑन करना चाहते हैं, ऑफ करना चाहते हैं, यदि आप proxy सेटिंग यहाँ से ऑन करेंगे तो यहाँ पे ऑन हो जाता है। इसके बाद सेव पे क्लिक करेंगे तो सेव हो जाता है। इसी तरह यदि आप इस सेटिंग को डिसेबल करना चाहते हैं तो कैसे करना है वो मैं बताऊंगा। इसके बाद एक और सेटिंग होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे कंट्रोल पैनल के अंदर आप जाएंगे, इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे नेटवर्क एंड इंटरनेट दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा इंटरनेट ऑप्शन, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कनेक्शन, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा लैन सेटिंग, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि proxy सर्वर आप ऑन करना चाहते हैं तो यहाँ से ऑन हो जाता है। इसके बाद यहाँ पे आप ओके पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे ये ऑन हो गया है। अब आपको ये वाला जो पोर्शन है इसको भी आपको डिसेबल करके दिखाऊंगा कैसे परमानेंटली आप इसको डिसेबल कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है जीपी एडिट, इस तरह से टाइप कीजिएगा। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा एडिट ग्रुप पॉलिसी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसको यहाँ से आप बड़ा कर लीजिएगा ताकि आपके केस में भी ये क्लियर देखे। इसको आप यहाँ से बड़ा कर लीजिएगा, इस तरह से बड़ा कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ से भी इसको आपको बड़ा कर लेना है ताकि सारा कुछ क्लियर दिखे। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन, इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा एडमिनिस्ट्रेटर टेम्पलेट, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो कंपोनेंट, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा इंटरनेट। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे आपको दिख जाएगा इंटरनेट एक्सप्लोरर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको राइट साइड में आपको ये सारा ऑप्शन दिख जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद ये अरेंज हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा डिसेबल चेंजिंग कनेक्शन सेटिंग, यहाँ पे आप देख रहे हैं ये वाला ऑप्शन आपके केस में भी दिख जाएगा। आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा इनेबल करने के लिए, तो इसको आपको यहाँ से इनेबल कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को भी यहाँ से आपको क्लोज कर देना है। अब आपको यहाँ पे दोबारा चेक कर लेना है। चलिए अब आपको मैं यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप कनेक्शन के ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये सेटिंग डिसेबल हो चुका है। अब आप कोई सेटिंग यहाँ से आप नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इसको परमानेंटली डिसेबल कर सकते हैं। आप देख रहे हैं ये परमानेंटली डिसेबल हो चुका है। तो इस तरह से आप इसको परमानेंटली डिसेबल कर सकते हैं। चलिए अब आपको मैं दूसरा भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे स्टार्ट पे राइट क्लिक करना है, इसके बाद सेटिंग के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यह विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा proxy, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे ऑन होगा। यदि आप यहाँ से भी करना चाहते हैं तो यहाँ पे एडिट पे क्लिक करके यहाँ से आप इसको ऑफ कर सकते हैं। तो इसके बाद यहाँ से ये डिसेबल हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसको डिसेबल कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.